अब ही मैं हूँ एक बहुत ही प्यारे फोरेस्ट में और यहां पर बर्ड्स की बहुत सारी स्पीसिस है आप उनकी अवाजे सुन सकते हो लेकिन इसके इलाबा गाइज उसको क्लिक करना बर्ड्स की फोटोग्राफ से लेना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वह बहुत ही ज् देख पाना भी काफी मुश्किल होता है लेकिन आज मेरा जो में टार्गेट है वह बर्ड्स नहीं है मुझे फोटोग्राफ क्लिक करने है कुछ अलग चीज की तो मैंने उसको देख लिया है वह बिल्कुल मेरे सामने है अलांकि वह बहुत ही खतरनाग चीज है लेकिन सेफ अगर आप देखोगे वहां सामने मधिमोख्यों के एक छता है मैं अच्छी खासी दूरी पे हूं और मुझे चाहिए कुछ अच्छे फोटोग्राफ्स यहां पर देखिए सामने एक कोईल भी बोल रही है यहां पर मुझे कुछ अच्छे शॉर्ट मिल रहे है यह देखिए बहुत बड़ा मधिमोख्यों कुका चता है कि सुबह का टाइम है और ज्यादा धूबी नहीं है ऐसे में यह शांत है कि सुबह वाओ इस च्छते के एक तरफ को ज़्यादा एक्टिविटी चल रही है इसमें बहुत सारा शेहद हो सकता है लेकिन मेरा टार्गेट शेहद नहीं है अगर हम बात करें मदु मुख्यों की लाइफस्टाइल की तो देखें इनमें एक रानी मक्खी होगी यह सभी मक्खें उन्हीं को फोलो करती है इनमें कुछ ड्रॉन है और वर्कर्स है और अगर एक बूंद शेहद की इकठा करनी हो तो माना जाता है कि एक मदु मक्खी को लाखों फोलों पे जाना पड़ता है और शेहद की प्रकरिया क्या है कि आपको मालूम है जेखी शेहद जो है फोलों का नेक्टर मदु मक्खी कठा करती है उनमें थोड़ा सा पानी मिलाती है اع और उनको खा लेती है फिर उगलती है फिर खाती है ऐसे में जब TAK UNKA पूरा का पूरा पानी वो खतम नहीं हो जाता तब तक इसी प्रक्रिया को की आ जता है और लास्ट में जो बंता है गास वही मोता है तो जैसे фильм का नेक्टरी कठा करते है तो direct वो शहद नहीं होता वो एक process में चलता है काम तो उसको निगल लिया जाता है फिर उगल दिया जाता है खाली जाता है उगल दिया जाता है तो ऐसे में last में जो बचता है वही शहद होता है है घांट पे मुझे बहुत अच्छे फॉटोग्राफ्स मिले अगर बात करें बर्ड फोटोग्राफी की लुट वोड़ा मुशकिल रहता हैङ meus इंदो सब मैं पर्ण करना कम्योंतर करना हमै अपाम यहां थे देखी मुघे मालं फोटो मत!' जो फोटो सेंपल बहुत ही प्यारी है यहां पे गाइज फोटो सेंपल बहुत ही अच्छे हैं क्योंकि जो मधु मक्या है उनके मन चाहे आप शॉट ले सकते हो अगर आप रापत दूरी बनाई रखते हो तो आपको जादा खात्रा भी नहीं रहेगा तो यहां पे मुझे बहुत अच्छे कुछ फोटोग्राफ मिले बहुत अच्छे यह डिटेल शोट है और यहां से मुझे कोई एक फोटो सेलेक्ट करनी है और उसको मुझे प्रेंट करना है तो प्रेंट के लिए भी गाइज मेरे पस काफी सारे आप्शन है तो यहाँ पर यह देखिए कुछ बेसिक सैंपल है और इनी वेसे में किसी एक फोटो को प्रेंट करूँगा तो गैस फाइनली यहाँ पर मैंना इमेज को सेलेक्ट किया है और यह रहा एक बहुत ही प्यारा प्रेंट तो आप देख सकते हो बिलकुल भी नहीं लगता कि ही यहाँ पर यह एक इमेज है गैस यहाँ पर सभी फोटो बहुत प्यारी थी लेकिन मैंने प्रेंट किया यह देखिए इस फोटो को बहुत प्यारी इमेज है बहुत अच्छी डिटेल है और यहाँ पर आप कुदरत को देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा करीब है कर्केपद को कर्केपद को झाल झाल झाल